हालो फ्रेंट्स रादे रादे वंस अगें दिस प्रोफेसर दानी खंडेलवाल एंड लाइफ रॉम्बाई थेंक यू वेरी मच्छ आप लोगों ने इतना रेस्पोंस दिया मुझे तो लगा के बेसिक के बाद आप लोग क्या फीडबेक आएगा खेसे रहेगा लेकिन आप लोगों ने बहुत अच्छे से फीडबेक दिया और मुझे मजबूर कर दिया आपको एफम पढ़ाने के लिए और डेफिनेटली नाओ रेडी और पका मैं आपको सारे टॉपिक्स जितने भी ट्रक्टिकल आस्पेक्ट हैं एफम के वह आपको जरूर से सिखाऊंगा और ए बालिंसिंग डिसीजन का एक बहुत ही प्यारा टॉपिक है और नेम अपड़ी टॉपिक इसे लीव रेजिस राइट आपने इसे सुनाओक ना लीव रेजिजिजा या तिलको तो यह लीव रेजिजिजे मेरी बेटियां वो बोलती है कि पापा हमें हमारे फ्रेंस बोलते ह अरे तुमको तो यह लीव रेजिजिजे तुमारे पापा तो सीए है तो तुमारा तो राइक कॉस्तिंग तो ऐसी अच्छा हो जाएगा तरके ना तो लेकिन मैंने आपको क्या पता है था कि कभी भी अपने को कोई भी टॉपिक स्टार्ट करना है वराबर उसको तीन में आ टॉपिक इन डे टुदे लाइफ फिर अपन देखेंगे हाउ टॉट अटेम दिन दा एक्जाम तो प्रपरेशन यो डिवाइट इन टूपिक इसल्फ एन सेकिंड वाट इस इम्पोर्टेंस अब दिस टॉपिक इन डे टुदे लाइफ तो स्टार्टिंग का वन आर में जस इंस्त आपको इम्पोर्टेंस ओफ टॉपिक शिखांगा आप इम्पोर्टेंस औफ टॉपिक सीखिए राइट आप यह मत देखें कि आप यह मत मत सूचे कि यह यह लीवरेज़ेज क्या है अगर आप टेखनीकल ही जाएंगे ना एफम में आप समझ नहीं पाएंगे अग यू ट्राइटू अंडरसेंड दा कंसेट एक बार आपका कंसेट क्लियर हो गया ना आपको बहुत मजाएगा तो थियोरी नोट्स में आपको बाग में लिखाता हूं पहले मैं आपको एकड़म प्रक्टिकल तरीके से एक डम लॉजी कली मैं आपको लेकर चलता हूं कि ये कं आपको अगर fm सीखना है अगर आपको fm सीखना है भी wanted to learn fm पहले आपका costing बहुत अच्छे से prepare होना चाहिए क्योंकि costing के बाद ही हम लोग इसके उपर जा पाएंगे बराबर तो theory notes में आपको बाद में लिखाता हूं पहले आप लिखिए and try to understand करिए leverages क्या चीज है तो income statement में अपन क्या करते थे फेले बताईए sales sales minus variable cost अपन क्या करते थे बहुलो sales sales minus variable cost अपन क्या करते थे बहुलो contribution contribution minus fix cost अपन क्या करते थे EBIT इंट्रेस सपन क्या करते थे इबीटी में से टेक्स माइनस करेंगे तो अपने को क्या आएगा अर्निंग आफ्टर टेक्स में से प्रेफरेंस डिविदेन और जो बचेगा यह जो अर्निंग अवेलेबल टू एक्विटी शेरोल्डर उसको अगर अपन डिवाइड करेंगे आप शेर से तो अपने को क्या आएगा इप्येस ओके एक बार मैं आपको रिवाइज कर वादेता हूं देज इस जोर स्टेट्मेंट शोइंग इंकम स्टेट्मेंट शोइंग इंकम अल्राइट फ्रेंट जैसे सपोस मेरे पास यह दो कंपनीज हैं यह कंपनीज ए एंड कंपनीज भी ओके यह एक्जाम्पिल आप जड़ा लिख लिजए चैप्टर शिक्स पहले हेंग डालीए लिब्रेजिस फाइनसिंग डिसीजन स्टेट्मेंट शोइंग इंकम पराबर थेओरी नोट्स में बाद में लेखाऊंगा क्योंकि एक बार ल हुए वो अगर आपको समझ में आ गया तो आपका काम हो जाएगा तो आप जड़ा लिखे स्टेट्मेंट शोइंग इंकम कंपनी ए एंड कंपनी बी तो पहला से लिएल समझ सबोश्छ ठाफ टू कंपनी जनेवर्प्ण इंकम स्चhältठ एंड का सेल 10 लक टैनलक नलक इंकम इंकमें एकरशल 10 लक साइल वी का सेल 10 लेक्स, then variable cost, suppose 5 लाग, and suppose 5 लाग, इतना आप copy करते जाएं मेरे साथ, आपको जो balance बच्छेगा, उसको हम क्या बोलेंगे, बोलो, contribution, 5 लाग, and 5 लाग, two companies हैं अपते पास, company A, company B, company A का सेल 10 लेक्स, company B का सेल 10 लेक्स, variable cost, 5 लेक्स, 5 लेक्स, contribution, 5 लेक्स, 5 लेक्स, fixed cost, suppose 2 लेक्स, and suppose 1 लेक्स, आपको आजाएगा, earning before, interest and tax, 3 लेक्स, and 4 लेक्स, या आपको क्लियर हुआ खिने फ्रेंज, is this clear or not, hmm, I'll repeat, दो companies हैं अपने बस, A and B, एका सेल 10 लेक्स, एका सेल 10 लेक्स, एका variable cost, 5 लेक्स, एका contribution 5 लेक्स, एका contribution 5 लेक्स, ये 1 लेक्स, और ये 3 लेक्स, और ये 4 लेक्स, अगर मैं आपसे पूछता हूँ, leverages को आप भूल जाए, forget it, we are learning leverages, right, अगर मैं आपको पूछता हूँ, कि ये दोनों company के अंदर, कौन सी company risk है, अगर मैं आपसे पूछता हूँ, कि इन दोनों companies के अंदर, कौन सी company risk है, तो आप कैसे बताएंगे, तो एक तरीका ये है कि सर, आप बोल जाकते हो, सर, A 3 लाख रुबे कमारी है, B 4 लाख रुबे कमारी है, इसका मतलब एक company risk है, No, I am talking about the business risk, मैं आपसे क्या बात कर रहाँ, friends, my dear friends, I am talking about business risk, मैं आपसे क्या बात कर रहाँ, मैं आपसे बात कर रहाँ, business risk, business risk इसके ओपर depend करती है, business risk, इसको अपन क्या बोलते हैं, business risk इसके ओपर depend करेगी, operation, इसको operating risk भी बोलते हैं, इसको क्या बोलेंगे, operating risk भी अपन बोल देंगे, operating risk मींज जिस company का fixed cost जादा है, जिस company का fixed cost जादा है, वो company आपकी क्या रहेगी, risky, जिस company का fixed cost जादा है, वो company आपकी क्या रहेगी, risky, अगर ये company ने zero business किया, अगर एक company ने zero business किया, तो आपको कितने का loss हो जाएगा, रुपीज, टू लेक्स, और अगर इसने zero business किया, तो loss कितना होगा, वन लेक परबर है इसका मतलब क्या हो गया कि अगर अपन operating risk की बात करें अगर अपन business risk की बात करें तो company A risk है क्यों क्योंकि company A का जो fixed cost है वो high है अगर यहाँ पर zero business होटा है यहाँ दो लाग का loss होगा यहां पर एक लाग का लोस होगा, तो सबसे पहला हमको निकालना रहता है business risk, अगर अपने को कोई भी financial decision लेना है तो सबसे पहले हम लोग क्या calculate करेंगे business risk, तो यहां पर तो चलो, हम लोग नहीं, मैंने आपको बोला कि वह आपको पस्तिंग की वज़े से मालूम है, what is fixed cost, what is contribution, what is sales, what is variable cost लेकिन सपोज, अगर आप commerce वैग्ग्राउंड से नहीं हो, और आपको पता करना है कि दरा two companies और दोनों companies के अंदर, there are two companies और दोनों companies के अंदर कौन सी company का business risk जादा है, कौन सी company का business risk जादा है तो इसके लिए friends हम लोग calculate करते हैं, operating leverage अब यह operating leverage क्या है, मैं आपको theory notes में भी लिखा दूँगा operating leverage क्या होता है, it is relationship between two variables जो हमको बताएगा business risk और उसको mathematically हम क्या बोलेंगे अब ज़र आ जाएए, mathematically हम उसको क्या बोलेंगे, mathematical हम उसको बोलेंगे degree of operating leverage, it means contribution divided by earning before interest and tax degree of operating leverage को हम क्या बोलेंगे, contribution divided by earning before interest and tax what is operating leverage, it is a relationship between two variables जो आपको पताएगा about the business risk देखो इसके अंदर दो कमपीज थी है आपकी, आप देखो A ज़रा टू कमपीज, A, B ते यहाँ सोनू फ्रेंट्स, ठीक है, अब आजाएए, contribution क्या है इसका, A का, contribution क्या है, 5 लेक्स, EBIT क्या है, 3 लेक्स, क्या जाएगा, 1.67, B में, 5 लेक्स, divided by 4 लेक्स, क्या आएगा, 1.25, आपको समझ रहे के नहीं, 5 लेक्स divided by 3 लेक्स, 1.67, और यहाँ पर क्या है, 1.25, इसका मतलब, इसके अंदर, बिजनिस रिस्क के किसका ज़्यादा रहेगा, बिजनिस रिस्क ज़्यादा रहेगा, किसका, बिजनिस रिस्क किसका ज़्यादा रहेगा, बोलो, बिजनिस रिस्क किसका ज़्यादा रहेगा, बताइए, बिजनिस रिस्क ज़्यादा रहेगा, A का, because A के अंदर, आपका जो fixed cost है, वो ज्यादा है तो अगर कोई परसन को financial statement नहीं देखना है तो वो कैसे decision ले सकता है कि जिस company का degree of operating leverage degree of operating leverage ज्यादा रहेगा वो company business में high risk लेगी वो highly risky रहेगी आप बोलोगे that is the one part second होता है friends degree of financial degree dfl बोलते है इसको दीक है इसमें जैसे सपोज finance means interest इसका interest एक लाग रुपिया इसका इंट्रेस 50,000 या इसका इंट्रेस आप ले लिजे इसका इंट्रेस आप ले लिजे 2 लेक्स इसका इंट्रेस वन लेक्स आपका आ जाएगा earning before tax is one leg and three legs earning before tax आपकर क्या जाएगा बोलो one leg and three leg बराबर अब अगर अपन देखनी जाए तो इसके अंदर देखो two legs rupees interest है इसका one leg है interest is a fixed commitment आपको दे नहीं पड़ेगा financial आपका commitment है आपको पैसा दे नहीं पड़ेगा तो DFL means degree of financial leverages again meaning क्या होता है बाद में मैं theory notes में लिखाता हूँ degree of financial leverages means क्या है it is a relationship between two variables which defines the financial risk mathematically इसको कैसे लिखेंगे it means यहां पर क्या compare करेंगे earning क्या compare करेंगे friends जिसी जोर earning before interest and tax divided by earning before tax earning before interest and tax divided by earning before tax earning before interest and tax आपका क्या है जैसे suppose company A है और company B है earning before interest and tax 3 lakhs divided by 1 lakh this comes to 3 times or 4 lakhs divided by 3 lakhs this comes to 1.33 again this company is a risky because this company is highly risky this company is a highly risky because this company is having a high financial risk इसका कितना आ रहा है 3 और इसका कितना रहा है only बोलो 1.33 तो formula आपको clear हो गया earning before interest and tax divided by earning before tax यह किसके लिए यह किसका judgment करने के लिए यह financial तो पहला formula का क्या हो गया degree of operating means contribution divided by earning before interest and tax यह दूसरा आपको हो गया earning before interest and tax divided by earning before tax ऐसे अगर logically भी अगर आपन देखने जाए तो यहां पर अगर आपन आप देखोगे तो दोनों के अंदर आपको क्या हो गया यहाँ पर fix cost का भी problem है बोलो यहाँ पर fix cost में भी problem है और दूसरा यहाँ पर interest में भी problem है इसके लिए फिर कभी कभी क्या होगा एक company का interest में problem है दूसरी company का fix cost में problem है तो क्या करेंगे तो हम लोग निकालेंगे इसका combined leverage मिस दोनों को combine करतेंगे अगर दोनों को combine करेंगे तो देखो earning before interest and tax and this is job earning before interest and tax आपका क्या हो जाएगा cancel finally आपके आपके आपस क्या बचेगा बोलो this is job combined leverage और इसको क्या बोलेंगे DCL it means your contribution divided by earning before tax contribution divided by earning before tax अब आप देख लिजे क्या था आपका combined leverage में क्या हो जाएगा DCL contribution divided by earning before interest and contribution आपका कितना था five lakh five lakh और earning before tax कितना है one lakh and three lakh आज है यह आप जड़ा company A company B contribution five lakhs contribution five lakhs इसका one lakh और आपको एक किलियर हो गया पहला मैंने आपको बताया था कि डिग्री ओफ ऑपरेटिंग लिवरेज इस यॉर contribution डिवाड़ेट बाइड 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 पराबर मैथमेंटिकली आपको याद रखना है फॉर्मूला contribution डिवाड़ेड बाइड बाइड यह मैं आपको आपको क्यों सब बता रहा हूं क्योंकि अपने को analytical part काफी है करके ना तो कहीं आप अटके नहीं उसके लिए है ना दूसरा मैंने आपको बताया था फाइनेशल फाइनेशल मींस इवी आइट डिवाड़ेड बाइड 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 इवी ट अब मैंने आपको बताया कि कि इवी आइटी कैंसेल हो जाएगा तो लास्ट में आपके बस्त पच्चे का डिग्री ओफ degree of combined leverage this year degree of combined leverage degree of combined leverage आपका क्या रहेगा friends क्योंकि मैंने आपको क्या बता था इन दोनों को combine करेंगे एक था आपका contribution divided by EBIT and EBIT divided by EBIT यह आपका क्या था DFS यह EBIT EBIT कैंसल हो जाएगा finally आपके पास DCL बचेगा this is your contribution divided by EBIT वेराबर contribution आपका company A and company B company A का contribution कितना था 5 लाख company B का contribution कितना था 5 लाख divided by आपका EBIT कितना है 1 लाख आपका EBIT कितना है रुपीस इसका मतलब यह आपका आजाएगा 5 और यह आपका आजाएगा 5 और यह आपका आजाएगा 5 divided by तो फिर आपको combined पर decision लेगा जिसका combined ज्यादा है वो highly risky रहेगी company ठीक है अगर आपको ऐसे नहीं करना तो दोनों को अगर आप multiply करोगे तो भी आपका आजाएगा देखो यहाँ पे आपका यह आ रहा था 1.6 बराबर है यहाँ पे आपका क्या रहा था 1.6 बराबर पर यह 1.67 इंटू 3 आपका combined leverage क्या जाएगा 5 समझें है नहीं समय ओके तो आप पहले तीनों के एक बार आपन फॉर्मुला लिख देते यह तीन आपके leverages पहले आपका degree of operating leverage क्या रहेगा बोलो contribution divided by EBIT बराबर है दूसरा आपका रहेगा degree of financial leverage इसमीज EBIT divided by EBIT फिर तोनों को mix कर जेंगे तो DCL आपका जाएगा degree of combined leverage EBIT EBIT cancel contribution divided by EBIT यह के लिए हुआ के लिए हुआ के लिए शेयरी मैं आपको बात में लिखाता हूँ पहले आप पूरा formula पार्ट आप समझे दो यह DOL यह DFL और यह DCL अगर दो चीजे हैं अगर उनको combine करना है तो आपको यह देखना पड़ेगा अब मैं आपको बापस एक दम सिंपल एक्जामपल लेता हूँ आप जरा देखें सब्सक्राइब इस इस माइड श्टेट्मेंट शूइंग इंकम जरा ध्यान से एक दो देखना पराबर यह आपका सब्सक्राइब कोस्ट थर्टी थाओजन कोंट्रिबुशन टुंटी थाओजन श्टी थाओजन थाओजन कोंटनग थाओजन थाओजन। इंक्टरिशन थाओजन थाओजन सब्सक्राइब थाओजन। अर्निंग आफ्टर टेक्स पाइथाउजिन नंबर ओप शेयर्स पाइथाउजिन तो आपका इपीएस आ जाएगा वन रहा है आपका एक इंकम स्टेट्मेंट आपको दे रख रहे हैं इसी जे इंकम स्टेट्मेंट या सो नो आपका सेल्स पचास हजर का है आपका सेल्स पचास जार है वैरियेबल कॉस्ट पिस जार है कॉंट्रिबुशन आपका भी सजार आएगा इस कोसट दस जार आएगा इबी आई टी टेन थाउजिन टेक्स 5,000 earning after tax suppose इसके अंदर एक मैंने situation लिया है जहाँ पर आपको interest नहीं दे रखा है बराबरे here interest is not given यह भी situation हो सकता है sales minus variable cost contribution contribution minus fixed cost earning before interest and tax and directly आपका interest का है ही नहीं तो directly जो भी amount आपका बचाएगा उसके आपको tax भरना है and divided by number of shares करेंगे तो आपको EPS आजएगा say yes ओना और आगे आज आप आजएगे friends suppose this is your statement showing in right यह आपने लिया suppose say sales sales 50,000 variable cost 20,000 contribution 30,000 fixed cost 20,000 earning before interest and tax 10,000 interest 5,000 earning before tax 5,000 tax 50% 2,500 your earning after tax is 2,500 suppose number of shares is 2,500 तो आपका EPS आजाएगा रुपीस बाइगा are you getting more it means आपका sales कितना हुआ बोलो 50,000 variable cost 20 contribution 30 fixed cost 20 EBIT interest earning before tax tax earning after tax 2,500 यह आपका EPS आजएगा अब जड़ा ध्यान से सुनना है बराबर बोलो one by one first degree of first पताएगे degree of degree of operating leverage degree of operating leverage it means contribution divided by EBIT यह आदाया एक बार बोलो सब degree of operating leverage is contribution divided by अब मैं आपको कुछ जादू दिखाने वाला हूँ हाँ इसके अंदर कुछ आपको जादू दिखाने वाला हूँ वो जराब देखे क्योंकि हम जब लोग पढ़ते थे FM तो हमारे टीचर्स का लिए इन फोर्मूला बना के छोड़ देते तर्किर एक्जाम में को सम्थिंग अलगी आता था तो वो जादू क्या है वो मैं आपको देखाना चाहता हूँ तो अब ये एक्जाम्पिल को आप बेस एक्जाम्पिल लेके चलिए आपका सेल्स हैं 50,000 अब आपका आपका डिग्री ओफ ऑपरेटिंग लिए क्या करेंगे चाहता हूँ वो जाएगा रूपीस वन अब आपका आपका डिग्री ओफ अपरेटिंग लिए इस क्या करेंगे अब आपका डिग्री ओफ ऑपरेटिंग लिए इस क्या हो जाएगा बोलो सब लोग आंसर लिखो 3 देन डिफ्ल राइट इसी जोर अर्निंग विफोर इंट्रेसें टेक्स दिवाड़ेद बाइट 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 अर्निंग विफोर टेक्स अर्निंग विफोर इंट्रेसें टेक्स आपका कितना है से 10,000 बरावर अर्निंग विफोर टेक्स आपका कितना है 5000 यह मिलके क्या हो जाएगा टू ओके फिर आपका आएगा डिग्री ओफ कम्माइन लीवरेज इट मींज इबी आएटी इबी आएटी कैंसल तो कॉंट्रिबुशन डिवाड़ेद बाइट बाइट बरावर कॉंट्रिबुशन कितना है 30,000 राइट एंड आपका इबी टी है 5000 तो क्या हो जाएगा 6 और ऐसे भी अगर आपको 3 multiply way 2 करेंगे 3 multiply way 2 करेंगे तो भी आपको DCL क्या आजाएगा आपका 6 यह आपको clear हुआ के नहीं हो यह आपका DCL हो जाएगा 6 अब और यह चीज़ आप ध्याण रख लिजिए डिग्री औफ ऑपरेटिंग लीए रिए दिग्री ओपा इसली डिग्री ओअमानी दिग्री ओवर्मूला क्या हो गये एक बार आपके आंसर आए थे यह हां यह इसको ले लिज्या डियो एल डिग्यों ऑपरेटिंग लिवरेश त्री जैन फाइनिशल टू एन यह मिलके आपका हो जाएगा सिक्स पराबन अब मैं आपको एक चीज बोलता हो करके न और आगे अपन क्या कर सकते हो आप जड़ा देखिए क सब्सक्राइब को बोलता है सब्सक्राइब को बोलता है कि अगर मेरा सेल्स टैन परसंसे इंक्रीज होता है अगर मेरा सेल्स टैन परसंसे इंक्रीज होता है तो मेरा इवी आईटी कितने से इंक्रीज होगा अगर मेरा सेल्स टैन परसंसे इंक्रीज होता है तो मेरा इवी कितने सेंक्रीज होगा अगर मेरा सेल्स तैन परसेंट से इंक्रीज होगा अगर मेРा सेल्स टेन परसेंट सेंक्रीज Мих artists będę जाएगा 55,000 बराबर 50,000 plus 10% of variable cost increases or decreases according to production right according to sales 20 का क्या हो जाएगा 22 इसका मतलब आपके पास क्या बच्चा 33 फिक्स कोस आपका सेम रहेगा 20,000 आपके पास क्या बच्चा इसका मतलब अगर आपका सेल 10% से बढ़ गया अगर आपका सेल 10% से बढ़ गया एन आपके पास डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लेवरेज है 3 इसका मतलब आपका इवी आईटी है वो कितने से बढ़ जाएगा 30% अगर यह नहीं भी करूं तो भी आपको बता दूंग अगर यह 10% से बढ़ा है और डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग आपके पास कितना है 3 इसका मतलब 10 multiply by 3 इसका मतलब आपका जो इवी आईटी है वो कितने से बढ़ जाएगा 30% जो similarly 30% से कम भी हो जाएगा देखो अगर आपको 10% से कम करना से इसका मतलब मेरा सेल कितना हो जाएगा 45 मेरा वेरिवल कॉस्स कितना हो जाएगा इस इस 18,000 it means 45-18 is 27 मेरा यह 20,000 मेरा यह क्या आएगा 7,000 कितने से हो गया 10 10 का 3 times 30% 30% आप माइनस करो गए 10,000 से आपको क्या आएगा 7,000 यह लॉजिक आपको समझना है मतलब यह रिलेशन से पर अगर आपका ओपरेटिंग लीवरेज अगर आपका ओपरेटिंग लीवरेज थ्री टाइम से इसका मतलब आपका इवी आईटी सेल्स के सिमिलर उसमें जाएगा वराब इसकी को ऊपर एक फॉर्मूला और अपन का अपका क्या आ जाएगा में कि अबन अपकर क्या है एक छलिक विडिना टुपर अपकानवन अब देखो एट थाओजिन कितना थाओड इबीटी आपका 555 से क्या हो गया यlier किश्टी ऑपरेजिया शुक्स्टी परसन्त्त क्यों कमाईण लिवरेज यंडर्ट्व लिवर परसेंट का 60 इसका मतलब क्या हो गया 60 परसेंट से तो बढ़ेगा और 60 परसेंट से ही कम होगा आपका आप देखो जह रहाँ 55 का 8 क्या हो गया 8 माइनस 5 दिवारेट बाइट बाइट इन्टू 100 आपका क्या है गा 60 पाइट माइनस टू डिवारेट बाइट बाइट इन्टू 100 इन्टू अंड्रेट इसका में सिक्स्टी परसेंट तो आपको यह जादू पता होना चाहिए कि अगर मेरा वाट इस रिलेशनशिप तर रिलेशनशिप अगर मेरा अगर मेरा अगर मेरा ऑपरेटिर्स बर्सेंस लड़ेगा अगर मेरा इसके बर्मूलाइब न दबलप हो जाते हैं जैसे आप ये ले देजे डारेक्ट्री अगर अपन को करना है मैं काफी आपको समझ कराऊंगा तब आप देख लेना अच्छे से और पहले आप ज़रा एक एक चीज को ज़रा समझ ये करके ना क्या बोलना चाहरा हूं एक एक चीज को आप ज़रा समझ जाएंगे ना लोजिक आपके क्लियर हो जाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं तो पहला फॉर्मूला आपका आता है अब नया एक फॉर्मूला आपको बनेगा मैं फॉर्मूला अलग से लिखा दूम आपका ये D.O.L Degree of operating leverage, percentage change in EBIT divided by percentage change in sales percentage change in EBIT divided by percentage change in sales D.F.L percentage change in E.P.S divided by percentage change in EBIT then D.C.L percentage change अब ये आपका कर जाएगा E.P.S divided by percentage change in sales अलग से मैं आपको फॉर्मूला लिखाता हूँ जैसे सपोज आपको दे रखा है sales sales अभी अपने कर ला था 50,000 variable cost इंका ला था, friends variable cost 20 contribution 30 fixed cost 10 EBIT 20 interest 10 10 EBT 10 tax 50 % 5 earning after tax 5 Divided by suppose number of shares 5000 E.P.S 1 5 अब एक एक चीज को आप ध्यांग से देखना है रहा ना सारे फॉर्मूल आपको के लिए कर देता हूं sales, sales आपका 50,000, variable cost 20,000 बोलो, sales आपका 50,000, ठीक है variable cost आपका 20,000, contribution 30,000 cost 10,000, earning before tax 20, interest 10 earning before tax 10,000, tax 5, earning after tax 5 divided by 5 and this comes to 1 अब आपने काली हीचे, degree of ये आपका पहला आपका आपका एगा degree of operating leverage, what is the contribution contribution is 30, divided by EBIT 20, या देना फर्मूला बोलो 1.5, then उसके बार degree of financial leverage, वो क्या रहेगा EBIT, EBIT is, EBIT is 20, divided by EBIT is 10, this comes to 2, follow, degree of combined leverage, it means, ये 20,000, 20,000 cancel, it means 30, divided by 10 and this comes to 3, अब ऐसे multiply भी करेंगे, 1.5, 2, 1.5 into 2 and this comes to 3, बड़ा बड़ा है, ये भी आपका आजाए, ये तो आपने simple formula से, फिर मैंने आपको फिरा formula चिकाया, कि अगर आपका sales, अगर आपका sales 10% से increase हो रहा है, अगर आपका sales 10% से increase हो रहा है, तो आपका EBIT कितने से होगा, 10 into 1.5, इसका मतलब 15% से increase होना चाहिए, यादू है ये, क्यों, क्योंकि आपका operating leverage है 1.5, तो आपका EBIT कितने simply जोना चाहिए, 15% से, आपका EBIT कितने से होगा, multiply by 3, it means 30% से, it means कितने से होगा, 30% से, can you verify the answer, can you verify the answer, देखो, 50, 50 की जगह sales कितना हो गया, 55, 50 की जगह sales कितना हो गया, 55, 20 की जगह variable cost, 22, it means 55 minus 22 is 33, 33 minus 10, आपका कितना हो गया, 23, 20,000, 15% add करो, एको जरा, ताली बजाओ, 23,000, 15% add करो, 15% add करो, क्या आजाएगा, 23, minus 10,000, आपको क्या आएगा, 13,000, 13,000 मत्तब 10, plus 30% आपका करो गरे, 13,000, तो इसी चीज़ को, यही formula आपका क्या हो जाएगा, पहला, यह आपका degree of operating leverage, percentage change in EBIT, divided by percentage change in sales, पर यह आपका, DOL आपको क्या दे रखा है, 1.5, percentage change आपका sales में क्या था, 10, इसका मत्तब percentage change in EBIT क्या आजाएगा, 15%, ज़र directly multiply, तो इसका मत्तब formula आपका क्या हो जाएगा, यह 3 formula, पहले logically आपको clear हुगा क्या है, degree of operating leverage, percentage change in EBIT, divided by percentage change in sales, then DFL, it means percentage change in EPS, divided by percentage change in EBIT, EBIT, EBIT cancel हो जाएगा, it means degree of combined leverage will be percentage change in EPS, divided by percentage change in sales, आपको लिखाँ हुगा अलग से formula, लेकिन आप logic को समझ दीजे धरके, percentage change in EBIT, divided by percentage change in sales, देखो percentage change in sales, अपना क्या था, 0.8, पर अपना operating leverage क्या था, 1.5, इसका मतब percentage change in EBIT क्या आगया था, 15%, देखो ज़र आपके question में, हर चीज़ को comparative करके देख लो, आपको लोजिक क्लियर हो जाएगा, तो यह तीन नए formula डबलप हुए, लेकिन पहले logic से जाई है, logic अगर आप देखोगे ना, तो आपको clear हो जाएगा, एक्टम ना, कि अगर यह directly भी अपन कर सकते हैं, यह अगर अपन directly भी कर सकते हैं, अगर मेरा sales बढ़ रहा है, अगर मेरा sales 10% से बढ़ रहा है, फिटी की जेकर 55 हो गया, तो पराबर तो मेरा 33, 10, तो यह तो यह क्या जाएगा, 15% चेंज जाएगा, और मैं आपको एक लोजिक बताता हूं जैसे सपोज आपको दे रखा है से सेल्स एक लाख आपका वेरियेबल कोस्ट अधिक ताव होजेन कॉंट्रिबूशन कि फिप्ती था और अधिक्स कोस्ट इंटी था और आपका इविए याइटी थाटी थाटी जैसे बराबर है अब आप ऑपरेटिंग लिवरेजिस में निकाल सकते हो ओपरेटिंग लिवरेज बताये कॉंट्रिबुशन डिवाइड बाई इवी आईट पर यार कॉंट्रिबुशन 50,000 पर यार इवी आईटी 30,000 इस फिप्टी डिवाइड बाई या इसको आप फुल्टा ले लेगी यहां चलो ठीक है 1.67 यह आपका क्या हो गया ओपरेटिंग लिवरेज अब एक एक करके जड़ा समय बात को करके आपका ओपरेटिंग लिवरेज क्या हो गया 1.67 अब अगर सपोज आपका सेल्स वन लेक का है वेरियेबल कोस 50,000 कॉंट्रिबुशन 50 अगर यह सेल्स आपका टेन परसेंट से बढ़ता है इसका मतलब वन लेक टेन हो जाएगा यह आपका 55 हो जाएगा यह आपका 45 हो जाएगा यह 55 हो जाएगा आपका 55 में 20 आपका निकल जाएगा यह आपका बैलेंस बचेगा 35 ठीक है 30 की जगा 35 कितने से बढ़ गया 5000 5000 डिवाड़ेट बाई 30,000 इंटू 100 देखो जरा 5000 डिवाड़ेट बाई 30,000 इंटू 100 कितने से बढ़ गया 5000 5000 डिवाड़ेट बाई 30,000 इंटू 100 कितने से हो गया 16.67 आपका सेल कितने से बढ़ आपका यह कितना है 1.67 1.67 इंटू 10 16.67 इसका मतलब क्या हो गया अपरेटिंग लिवरेज इक्वल टू परसंटेज चेंज इन इबिए इटी डिवाड़ेट बाई परसंटेज चेंज इन सेल्स परसंटेज चेंज इन सेल्स अपरेटिंग लिवरेज अपरेटिंग लिवरेज कितना है अपना 1.67 परसंटेज इन चेंज इन सेल्स यह आपको निकलना है क्या आएगा 16.67 और मैं आपको एक लोजिक बताता हूँ जैसे सपोज अगर आपको दे रखा है सेल्स से रखा है से 50,000 आपका वेरियेबल कोस्ट आपको दे रखा है 20,000 पराबर आपका कॉंट्रिबूइशन आएगा से 30,000 आपका फिक्स कोस्ट आएगा से 10,000 आपको इवी आईटी आएगा से 20,000 यह किलियर हुआ के लिए सेल्स आपका 50,000 वेरियेबल कोस्ट 20,000 कॉंट्रिबूइशन 30,000 फिक्स कोस्ट 10 आपका 20 बराबर है अब देखो अब और एक तरीका में आपको बताता हूँ तो ऑपरेटिंग फिरेज निकालने का है न अपरेटिंग फिरेज आपन कैसे निकाल सकते संपर यह सिचिवसन गहां अब ऐसे देखने जाएंगे तो बोलो operating leverage क्या आएगा आपका contribution, contribution is 30,000, divided by EBIT 20,000, क्या आएगा आएगा आपका 1.5, operating leverage आजाएगा, मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ, इसके अंदर आपका PV ratio क्या आएगा, पर इस PV ratio याद है costing में, marginal costing कौन साथ अपिक था PV ratio के लिए, marginal costing, marginal costing means क्या, contribution 30,000, divided by 50,000, into 100, and this comes to, अगर आपको FM सीखना है, तो आपका costing part बहुत अच्छे से आना चाहिए, 60% हो गया, 60% हो गया, इसका मतलब आपका break-even point क्या आएगा, क्या आद है break-even point, fixed cost divided by PV ratio, पराबर, for your fixed cost, 10,000, for your PV ratio, 60, into 100, आपको क्या आएगा, it means, 10,000 divided by 0.6, and this comes to, 16666.67, यह आपका क्या आएगा, break-even point, after the break-even point, जो भी बच्चे गा, उसको अपन क्या बुलते हैं, MOS sales, याद है आपको, तानी की costing मफन कराते थे, यह आपका degree of operating leverage आगया, यह आपका PV ratio आगया, PV ratio इज़े contribution divided by sales, BEP fixed cost divided by PV ratio, यह आगया आपका, अब देखो, आपका sales, sales कितना है, पचास अजार, उसमें से, आपका BEP sales कितना है, 16666.67, तो आपका MOS sales कितना बचेगा, it means 50,000 minus 16666.67, it means आपका बचेगा, 33333.33, it means 33333.33 divided by 50,000, आप करिए, क्या आएगा, it means divided by 50,000, this comes to 0.67, यह आएगा 0.67, यह आपका 1 हो गया, यह आपका 0.33 हो गया, क्योंकि यह आपका 0.67 है, अब अगर 1 को, आप 0.67 से डिवाइट करोगे, तो आपको क्या आजाएगा, operating leverage, यह को ज़रा, 1 divided by 0.67, आपका operating leverage आ रहा है, 1.5. अगर sales को, अगर आप MOS sales के proportion से डिवाइट करोगे, तो अभी आपको क्या आजाएगा, तो अभी आपको क्या आजाएगा, बोलो, तो अभी आपको क्या आजाएगा, सेल्स को अगर आप एमोर सेल्स के प्रपूर्पूर्शन से डिवाइट करोगे तो अभी आपको क्या जाएगा ओपरेटिंग इलिग्रेट यह जादू ही कला है जब तक आपको कॉस्टिंग क्लियर नहीं है तब तक देखो वापस एक एक एक्जाम्पल लेता हूँ जैसे सपोज आपका सेल्स से आपका 50,000 वराबर आपका वेरियेबल कोस्ट 20,000 ठीक है यह 30,000 आपका कॉंट्रिबूशन 20,000 वराबर आप फिक्स कोस्ट सपोज से 10 अजा आपका इवी आईटी क्या आएगा इवी आईटी आएगा 10 अजा अब पहले पीवी रेश्यो निकाल दो पीवी रेश्यो आपका क्या आएगा कॉंट्रिबूशन 20,000 वोलो फड़ाबर इबारेट बाई 50,000 यह आपका क्या आएगा 40 परसें बराबर है बीप आपका क्या आएगा बीप आपका आएगा फिक्स कॉस्स कितना है 10,000 टेन ताउजन डिवाड़ेट बाई 40 इंटु हंड्रेट इटमीं टेन थाउजन डिवाड़ेट बाई पॉइन फॉर अपका कितना आएगा 25,000 बराबर है आपका टोटल सेल्स कितना है आपका टोटल सेल्स है 50,000 उसमें से आपका बीपी सेल्स कितना है 25,000 मैंने बताया था ना कॉस्टिंग में तो बागी का जो बचेगा वो क्या हो जाएगा एम वैस अब 50 मैं से 25 यह तो .5 हो गया आदे लोगों को समझी नहीं रहा कैसे हो गया इतनी सरे बाई 25,000 डिवाड़ेट बाई 50,000 आपका क्या आएगा .5 और 25,000 डिवाड़ेट बाई 50,000 आपका क्या आएगा .5 बराबर हम मैंने आपको क्या बुला था कि सेल्स को अगर मोस से डिवाइट करेंगे तो क्या आएगा ओपरेटिंग लिवरेज सेल्स कितना है वन एमोस सेल्स क्या है पॉइंट पाइट आएगा टू पेरिफाई कर लो गारेंटी है बहुत नहीं आए तो आप बोल दे रहां आपका क्या है यह सब आपको मिसिंग फिगर के ताइम पर याद आएगे तो आपको फॉर्मूला फाइनली लिख जेता हूं एक मैंने आपको लिखाये था डी ओए डिग्री ओफ ऑफ ऑपरेटिंग लिवरेज इट मींज contribution divided by EBIT ओके degree of financial leverage EBIT divided by EBIT वराबवा degree of combined leverage EBIT cancel हो जाएगा contribution divided by EBIT यह दोनों cancel हो जाएगे E-B-I-T, E-B-I-T, contribution E-B-I-T, याफे, D-O-L, degree of, degree, degree of operating leverage, degree of operating leverage, percentage change in E-B-I-T, Bolo, divided by percentage change in sales, D-F-N, percentage change in E-B-I-T, percentage change in E-B-I-T, D-C-L, percentage change in E-P-I-T, divided by percentage change in sales, sums करेंगे तो और के लिए रोगा, यहना, पर अबर, फिर लास्ट मेंने आपके क्या बताया था, degree of operating leverage क्या हो सकता है, sales divided by MOS, sales, अगर आप इससे divide करेंगे तो भी आजाए, theory notes और बापस से repetition मैं आपको बाद में कराता हूँ, thank you very much.